Of you, uh, a very good evening all of you. तो स्वागत है बच्चों आप सभी लोगों का यहाँ पे, क्योंकि ये मेरे ख्याल से शायद अभी तक की Mechanical की सबसे ज़्यादा मोस्ट अवेटेड टॉपिक और मोस्ट अवेटेड सेशन है, जिसका आप सभी लोग पता नहीं कितने महीनों से वेट कर रहे थे कि एक बार सिस्टमैटिक ढंग से। देखिए, कुछ ऐसा नहीं है कि पहले हमने नहीं करा है vibration, मैंने खुद सिंगल सेशंस में नेचुरल vibration कराया है, उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल कराए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं फिर भी वो कॉन्फिडेंस आप लोगों को vibration को लेके नहीं है, क्योंकि जब तक नेचुरल vibration की बात होती है तब तक तो फिर भी थोड़ा बहुत जो मैंने करा रखा है उससे आप क्वेश्चन लगा लेते हैं, लेकिन जब यही बात फोर्स्ड vibration या डैम्प्ड vibration की आती है तो आप फंस जाते हैं। तो कुल मिला के यह है कि vibration as a complete topic, vibration जो है वो आपको कॉन्फिडेंस नहीं देता। तो this topic is specially not specially for diploma holders, this is for all BTech and diploma both, क्योंकि बीटेक वालों के लिए तो vibration और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है उनके स्टेट लेवल एग्जाम में भी और gate लेवल एग्जाम में भी। तो मैं कोशिश करूंगा बच्चों, क्योंकि मैंने भी जनरली जब भी देखा है vibration को, या हमने भी कभी कोशिश करी है कि इसको पढ़ाया जाए, लेकिन सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ा नहीं पाए कभी भी, या करने का मन नहीं करा, ये कह सकते हैं आप। जबकि vibration जो है वो प्रॉपर एप्लीकेशन ऑफ मैकेनिक्स है और कुछ भी नहीं। मतलब अगर आप थोड़ा सा इसका बेसिक प्रॉपर मैकेनिक्स समझ के चलें, स्टार्टिंग के, खासकर स्टार्टिंग के तीन से चार लेक्चर अगर आप बहुत अच्छे से समझ के चलते हैं और बहुत अच्छे से कवर करते हैं, तो फिर ये पूरा सब्जेक्ट बहुत आसान हो जाता है, आप बहुत आसानी से इसके क्वेश्चंस कर पाते हैं। और वेटेज की बात करें तो डिप्लोमा लेवल पे तो चलिए थोड़ा बहुत बेसिक अच्छा पूछा जाता है, और कभी-कभी आजकल अच्छा भी आ रहा है, पीएसयूज में बहुत अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन बीटेक लेवल पे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है वाइब्रेशंस में, नेचुरल भी फोर्स भी। अब जैसे अभी हमने isro के क्वेश्चन देखे थे तो isro का डिप्लोमा लेवल पे भी vibration ठीक ठाक पूछा गया था। तो ये सब बातों को ध्यान में रखते हुए मैंने कहा अब बड़ा बचना बड़ा मुश्किल है इस टॉपिक से, तो वापस हम यहाँ पे तैयार हुए हैं इस टॉपिक को बहुत ईजी वे में कराने की कोशिश आप लोगों के सामने। देखिए, कोशिश यही है कि we have to make it easy, यही हमारा मेन उद्देश्य है कि इस टिपिकल टॉपिक को भी, इस पहाड़ जैसे टॉपिक को भी हम इतना आसानी और इतने सिंपल वे में समझे कि आपको लगे कि क्या बस यही था क्या vibration, ऐसा लगना चाहिए, तब समझेंगे हम कि हमने आपको vibration सही तरीके से करवा दिया। और ये यकीन मानिए बच्चों, किसी भी पेड बैच में ऐसा vibration मैंने नहीं करवाया है अभी तक, इस तरह से सिस्टमैटिक ढंग से जो vibration आप सबको करवा रहा हूं मैं, वो भी in a YouTube as a free session. हो सकता है vibration प्रॉपर 15 डेज चले, जब तक भी चले मुझे उसकी परवाह नहीं, लेकिन प्रॉपर तरीके से पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप यहाँ पे देख पाएंगे, बहुत अच्छे से देख पाएंगे। तो मेरे साथ और लेट नाइट है तो आराम से देख सकते हो, और कोई लोड लेने की भी जरूरत नहीं कि आपको घंटों पढ़ना है। बहुत आराम से सिंपल सिंपल टॉपिक के साथ आपको पढ़ाऊंगा वाइब्रेशंस, और सारे सेशन जैसे जैसे हम टॉपिक कंप्लीट करेंगे वैसे वैसे आपको बीच बीच में प्रॉब्लम्स भी कराता रहूंगा। मतलब ये समझ लीजिए बिना एक सिंगल रुपए भी कहीं इन्वेस्ट करे आपका vibration आपकी टोटल ग्रिप में आ जाएगा, चाहे वो बीटेक लेवल पे हो या डिप्लोमा लेवल पे हो। सो लेट्स स्टार्ट बच्चों, यही सोच के साथ हम लोग स्टार्ट यहाँ पे करने जा रहे हैं वाइब्रेशंस। बस इस पूरी की जगह पे आपको एक ही फीस के तौर पे एक ही काम करना है कि आपको शेयर कर देना है, बिना ये सोचे कि Mechanical का बच्चा है, प्लीज उस तक पहुंचा दीजिए vibration टॉपिक। सो लेट्स बच्चों श्री गणेश करते हैं और कोशिश करते हैं जुलाई तक हम इसे पहले पहले अच्छे से समझ जाएं कि what is vibration all about. ठीक है, अब बच्चों भूल जाओ दिन दुनिया को, किस पेपर में क्या पूछा जा रहा है क्या नहीं, टॉपिक टूपिक सब भूल जाओ फिलहाल। अब फिलहाल सिर्फ आधा घंटा भी अगर मेरे साथ ध्यान से सुनोगे क्या vibration है, आपको प्यार आना चाहिए सब्जेक्ट की तरफ, इंटरेस्ट आना चाहिए, यही हमारा मेन फोकस है। चलिए ठीक है ना, तो सॉरी अगर मैं कभी-कभी थोड़ा सा एग्जाम्पलों में खो जाऊं ये ज्यादा, क्योंकि मैं दिल से पढ़ाना चाहता हूं इस टॉपिक को, ठीक है ना। सब कुछ कराएंगे बच्चों, डैम्पिंग भी कराएंगे, फोर्स भी कराएंगे। मैंने बोला ना vibration कंप्लीट तो कंप्लीट, जितना आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है उतना कंप्लीट कराऊंगा। ये भी नहीं कह रहा हूं कि सब कुछ जितना पेपर के लिए जरूरी है ताकि क्वेश्चन सारे लगे, बस उतना करने के चलना है, ठीक है। तो चलिए बच्चों अब टॉपिक को समझिए, बाकी सब चीजें भूल जाइए। तो सबसे पहले बिफोर स्टार्ट मैं सिंपल कहूंगा बच्चों, आप मुझे सिंपल बताएं, देखिए डिस्कस करते पढ़ेंगे मजा भी आएगा। सिंपल बताएं कि vibration क्या है, किस चीज को मैं vibration कहता हूं, तो आपको vibration को सोच के क्या फीलिंग आता है, ठीक है ना। अगर मैं बोलता हूं व्हाट इज vibration, तो आपको क्या फीलिंग आता है बच्चों कि vibration क्या है। सबसे पहले हम इस चीज को समझें कि हमारे अंदर क्या है, पहले हम समझते क्या है व्हाट इज vibration. देखिए अब जनरली vibration हमारी डेली लाइफ में ऐसा तो है नहीं, ठीक है, ऐसा तो है नहीं कि vibration हमने डेली लाइफ में कहीं सुना नहीं है। कहाँ कहाँ सुन रहे हैं आप vibration? आप vibration जो है वो सुन रहे हैं, अपने आसपास महसूस कर रहे हैं, अपने मोबाइल में महसूस कर रहे हैं। आपका मोबाइल जो है वो वाइब्रेटिंग मोड में होता है, और वाइब्रेटिंग मोड में होता है तो अगर मैं यहाँ पे मोबाइल को वाइब्रेटिंग मोड में डालूं तो आपको क्या दिखाई देगा? मोबाइल वाइब्रेटिंग मोड में आते ही आपको झर्र हिलता हुआ दिखाई देगा, ये कुछ ऐसा है ना, दैट इसको हम बोलेंगे क्या, mobile is in vibrating mode. ठीक, आप देखते हो कभी कहीं सड़क में खड़े रहते हो आप, मान लीजिए रेलवे क्रॉसिंग में आप खड़े हैं और थोड़ी देर में सामने से ट्रेन जा रही है, तो आप देखोगे कहीं ना कहीं थोड़ी सी रोड पे जो है आपको vibration सी फील होगी। होता है ये सब एग्जाम्पल जो है हमारे डेली लाइफ से जुड़े हुए हैं, ठीक है। कभी-कभी आप देखते हो कि आपका, अ, पैर जो है वो किसी एक पोजीशन में चले गया है, ठीक है ना। थोड़ी देर में आप देखते हो कि उस, अ, पोजीशन में पैर आपका थोड़ा सा वाइब्रेट सा करने लग रहा है, फील सा होता है ऐसा ब्लड सर्कुलेशन की वजह से, वो vibration है, ठीक है। कभी-कभी सालों में अर्थक्वेक फील होता है, वहाँ आपको लगता है कि धरती हिल रही है, वो vibration है, ठीक है ना। आप किसी, अ, टूटी हुई चेयर या बेंच पे खड़े होते हैं, आप देखते हैं आप हिलने लगते हैं, वो vibration है। आपको अगर मैं बोलूं कि अपना कंसंट्रेशन चेक करना है तो बिल्कुल महादेव की तरह एक टांग में ऐसे खड़े हो जाए, पैर ऊपर करके, आपको दिखने रहे होंगे मेरे पैर, लेकिन एक पैर पे खड़ा हूं मैं। अब जब एक पैर पे खड़ा रहूँगा तो आप देखोगे अगर आपका कंसंट्रेशन अच्छा है तो आप बिल्कुल खड़े रहेंगे, लेकिन अगर कंसंट्रेशन अच्छा नहीं, आप ऐसे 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 हिलने लग जाएँगे, ये vibration है। समझ आ रही बात? तो इसको आप डेली लाइफ में हजारों जगह vibration फील कर रहे हैं। अपने गाड़ी में बैठे हैं, गाड़ी में जब स्टार्ट करके, सिर्फ गाड़ी को स्टार्ट करके अगर आप सिर्फ उसमें बैठे हैं तो आप देखोगे कि थोड़े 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 ऐसे कुछ हिल रहा है गाड़ी में, कभी हाथ हिल रहा है या कुछ भी चीज, तो वो vibration है, ठीक है ना। तो there are lots of vibrations हमारे पूरे डेली लाइफ में हम घिरे हुए हैं ऐसे बहुत सारे इक्विपमेंट्स पे जहाँ पे हमें vibration महसूस होती है। तो vibration को अगर मैं देखूँ टोटल, और वो नीले वाले टम्पू में बैठ जाओ तो उसमें तो फिर vibration ही vibration है, ठीक है। तो कुल मिला के हम ये देखते हैं कि देयर इज अ कोई ऐसा मोशन है, मतलब इस तरह का मोशन है कोई, जैसे मान लीजिए मैं ये कोई पोजीशन बोलूं तो इस पोजीशन में कुछ इस तरह का मोशन मुझे दिखाई दे रहा है ना। ऐसा नहीं है कि किसी एक तरफ मोशन चल रहा है उसको vibration हम कह रहे हैं, है ना। यही तो महसूस कर पा रहे हैं अपनी। सिंपल बच्चों, कोई बुकिश लैंग्वेज नहीं है, आप सिंपल समझो, बुक लैंग्वेज अपने आप समझ में आ जाएगी। आप सिंपल समझो कि क्योंकि vibration को डिफाइन करना बहुत जरूरी है बच्चों, तो vibration हम ये समझ पा रहे हैं कि कुछ भी ऐसे हिल रहा है या कुछ भी इस तरह से पोजीशन में, तो जो मेरे समझ में आ रहा है वो ये आ रहा है कि क्या अगर मैं किसी एक डायरेक्शन में, अगर मैं किसी एक डायरेक्शन में मोशन देख रहा हूँ तो वो vibration नहीं है, है ना। किसी एक डायरेक्शन में मोशन देख रहा हूँ वो vibration नहीं है। लेकिन जब मैं इसी मोशन को दो डायरेक्शन में देख रहा हूँ, आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे और रिपीटिशन, तो दो चीजें हो रही हैं। एक इधर इधर मोशन हो रहा है, motion on left and right, ठीक है, left to right to left, है ना, left to right to left to right to left to right, ये वाला मोशन हो रहा है, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज मेरे समझ में आ रही है, रिपीटिशन हो रहा है, ऐसा नहीं कि एक ही बार हो रहा है, ठीक है, रिपीटिशन हो रहा है, मतलब यही मोशन बार बार रिपीट हो रहा है। ये दो बातें ही सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चों, और यही vibration को डिफाइन करती है। देखो उसके बाद मैं आपको बुक की लैंग्वेज भी लिखाऊँगा क्योंकि स्टेटमेंट बुक के ही लिखे आते हैं, ठीक है। लेकिन उस बुक की लैंग्वेज को समझने के लिए पहले आपको फीलिंग आनी जरूरी है, और फीलिंग ये कहती है कि vibration जो है वो एक तरह का सिर्फ ऐसा वाला मोशन है जो इधर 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 होता है। अब कोई भी चीज किसी के इधर या उधर होगी, भाई जब मैं आपको कहता हूँ कि बताइए चीज लेफ्ट में जा रही है कि राइट में जा रही है, तो आप किसका लेफ्ट और राइट बोलोगे? अपना ही तो बोलोगे ना, मतलब you are at the same position, तब आप बोलोगे, आप कोई सेंटर पोजीशन में होंगे तभी तो बोलोगे ये लेफ्ट में गई, ये राइट में गई, ये लेफ्ट में गई, ये राइट में गई। तो there is one single position बच्चों, कोई एक पोजीशन होती है जिस पोजीशन को बच्चों हम मीन पोजीशन कहते हैं, क्योंकि वो बीच की पोजीशन है। और उस मीन पोजीशन से जब हम किसी मोशन को इधर दाएँ और बाएँ देखते हैं, समझ आ रही बात, और इन्हीं दाएँ बाएँ को जब हम रिपीटेड देखते हैं, दैट इज कॉल्ड vibration. समझ में आ रही बात? अब आप किसी भी एग्जांपल में लगा लो, इवन सारे एग्जांपल, ठीक है। आप सांस लेते हैं या आप भाग के आते हैं तो आपके अंदर लंग्स भी वाइब्रेट करते हैं बच्चे, तो vibration तो हर जगह है। तो आप ये देखोगे कि सब में डेफिनेशन यही सूट करती है। समझ आ रही बात? तो अभी क्या बोले, अब देखो बच्चों ने क्या डिफाइन किया, जैसे एक बच्चा बोल रहा है motion which repeat itself after equal interval of time, you can say, but मैं यहाँ पे कहूँगा बच्चों इस लेफ्ट राइट को ज्यादा अच्छी लैंग्वेज में हम टू एंड फ्रो मोशन बोलते हैं। इस लेफ्ट राइट को हम ज्यादा अच्छी लैंग्वेज में टू एंड फ्रो बोलते हैं। अबाउट क्या? अबाउट, अबाउट मीन पोजीशन। देखो डेफिनेशन बनने लगे पर कैसे, रिपीटेडली, दैट इज कॉल्ड बच्चों vibration, इसी को vibration कहा जाता है। अब देखो, अब ये मैंने आपको समझा दिया जो डेफिनेशन आपके खुद महसूस करने से निकली है। तो फिर बुक की डेफिनेशन प्रॉपर क्या कहती है, व्हाट इज vibration? तो हम यहाँ पे देखो अब कितना सिमिलैरिटी है। तो अगर हमें कहीं पूछा जाता है व्हाट इज vibration, प्लीज बच्चों मेरे साथ साथ ही नोट्स बनाएगा, बड़े सुंदर नोट्स बनेंगे आपके। और ये मेरा प्रॉमिस है कि इस पूरे vibration को खत्म करने के बाद जब मैं आपसे पूछूँगा कि कैसा लगा आपको पूरा vibration, ये कोर्स समझ लीजिए आपने कोर्स ज्वाइन कर लिया मेरे साथ ये, ठीक है ना, और बहुत महँगा कोर्स है ये, ठीक है, भले ही अभी आपको फ्री में दिख रहा है लेकिन ये बहुत महँगा कोर्स है। आपने मेरे साथ एक कोर्स ज्वाइन कर लिया है और अब ये साढ़े नौ बजे मेरे साथ इस कोर्स पे आप लगे रहें और at the end of the course मैं आपसे पूछूँगा आफ्टर फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज कि क्या आपके vibration आपको अब कितना डिफिकल्ट या कितना आसान लगता है, फिर आपके फीडबैक से पता चलेगा। क्लियर है? पर उतने दिन बने रहना है और अच्छे से चीजों को समझना है। देखो क्या बोल रहा हूं, अब व्हाट इज vibration, ठीक है, और खासकर उन बच्चों को बोल रहा हूं जो नए प्लेटफॉर्म में आए हैं, पहली बार मेरे साथ कोई सब्जेक्ट पढ़े, क्योंकि मैं पूरी Mechanical पढ़ा चुका हूं यूट्यूब में, तो काफी लंबा समय हो गया कि कोई सब्जेक्ट पूरा हमने स्टार्ट टू एंड नहीं पढ़ा है, तो पहली बार एक पूरा सब्जेक्ट पढ़ाने जा रहा हूं दोबारा से, ठीक है। देखिए आप ध्यान से, बिल्कुल सही, अनिल राठौर जी ने बिल्कुल सही बोला, ध्यान से सब लोग पढ़ लेना इसी महीने में से ये चैप्टर, किस दिन फिर पेड में पढ़ना पड़ेगा फिर कोई फायदा नहीं है, फ्री पढ़ो पूरे मजे से। देखो तो व्हाट इज vibration बच्चों, व्हेन अ बॉडी, अब डेफिनेशन देखो क्या बोलती है बुक की, when a body is displaced, book की डेफिनेशन भी सब लिखना बहुत जरूरी है बच्चों, स्टेटमेंट सारे ऐसे ही आते हैं, तो बिल्कुल देसी तरीके से समझो, लेकिन नोट्स को देसी और बुक तरह से दोनों तरह से लिखो। डिस्प्लेस्ड फ्रॉम इट्स, ठीक है, बॉडी मतलब कोई भी बॉडी की बात करें, when a body displaced from its equilibrium position, from its equilibrium position, ठीक है, इक्विलिब्रियम पोजीशन को हम लोग वही मीन पोजीशन की बात हो रही है, from its equilibrium position by the application of external force, by the application of external force, ठीक है, by the application of external force and then release, and then released, released, it commences to perform, it commences to perform to and fro motion, to and fro motion. अब देखो, एक तो ये रही डेफिनेशन बच्चों, एक और डेफिनेशन देता हूं आपको, ठीक है ना। एक तो स्टेटमेंट में जो डेफिनेशन देखी गई है वो कुछ इस तरह की है, जिसमें देखो क्या बोल रहा है साहब, वही बात है, बस बोलने का तरीका थोड़ा सा जेंटल हो गया कि when a body displaced from its equilibrium position, जब कोई बॉडी अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन से डिस्प्लेस करती है, ठीक है, किसी फोर्स के द्वारा, ठीक है, कोई फोर्स लगाओगे ना तब उसके द्वारा, then released it commence to perform to and fro motion, तब वो एक टू एंड फ्रो मोशन घूमती रहती है। एक तरह की डेफिनेशन ये हो गई, ठीक है। और एक सिंपल लैंग्वेज में बोलते हैं बच्चों, तो सिंपल लैंग्वेज में ऐसे भी बोलते हैं, to and fro motion from its mean position. बस एक सिंपल वन लाइन में अगर आपको डिफाइन करना है, क्योंकि इतना बड़ा डेफिनेशन तो स्टेटमेंट के लिए ठीक है, लेकिन अगर आपसे कोई स्किल टेस्ट या सिंपल पूछ रहा है, ठीक है ना, ठीक है, आपको सिंपल पूछ रहा है कि व्हाट इज vibration, तो आप सिंपल बोलोगे to and fro repeated motion, to and fro repeated motion from its mean position is called vibration. और बताओ, समझ आ रही बात? बहुत आसानी से समझ गए ना, डेफिनेशन सबको क्लियर हो गई है ना। अगर अब आपसे कोई पूछे, और बिल्कुल टेंशन नहीं लेना बच्चों की कितनी देर पढ़ाएँगे, क्या पढ़ाएँगे, घंटों की क्लास से कुछ नहीं, आप बस पढ़ो जब तक मन करेगा पढ़ोगे, जब मैं कहूँगा हो गया आज का टॉपिक बस समाप्त, उतना उतना पढ़ना है जितना पढ़ाया जा रहा है। ये कोई ऐसा टॉपिक तो है नहीं जिसका पेपर में कल ही आ रहा है, आप पढ़ो पढ़ो, ये लॉन्ग टर्म आपको बेनिफिट देगा, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों vibration की डेफिनेशन हम लोग समझ गए, मतलब ठीक है, इतना मैं क्लियर करके चलूं कि आप डेफिनेशन समझ गए। आज हम बेसिक समझ रहे हैं बच्चों, बेसिक्स बिल्कुल vibration का, ठीक है। अब देखिए डेफिनेशन अगर आप समझ गए तो सबसे पहले अब यहां पे समझिए what is the cause of vibrations. Cause of vibrations क्या हो सकते हैं, मतलब vibration जो है उसके होने का कारण क्या आपको नजर आता है, कॉज ऑफ वाइब्रेशंस, ठीक है। Vibration आप समझ गए कि हो रही है, अब कारण क्या है। अब कारण अगर आपने देखे बच्चों तो क्या कारण, क्या क्या मैंने आपको इतने सारे एग्जांपल बताए थे डेली लाइफ में, क्या क्या कारण आपको नजर आ रहे थे। मैंने कहा सांस लेना भी, भैया सांस ले रहे हैं आप, वो भी एक कारण है, उसमें ऐसा क्या कर रहे हैं आप, उसमें क्या कर रहे हैं, एयर का ब्लो करा रहे हैं, एयर को खींच रहे हैं, निकाल रहे हैं, खींच रहे हैं, निकाल रहे हैं, तो हमारे लंग्स भी वाइब्रेट कर रहे हैं, ठीक है। दूसरा हमने बोला था कि कोई एग्जाम्पल ऐसा जैसे इंजन है, मशीनें हैं, तो वहां रेसिप्रोकेटिंग सिस्टम चल रहा है तो वाइब्रेशंस हो रही हैं, ठीक है। कोई इंपैक्ट लोड, किसी पे कोई चीज पड़ रही है, आपने जोर से उठा के टेबल पे कुछ मारा हैमर से, तो टेबल मेटेलिक है, थोड़ी देर तक वो हिलती रह गई, वाइब्रेशंस है, है ना। जोर से पानी का बोतल को ऐसे यहां रखूंगा मैं एक झटके से, तो उसका पानी काफी देर तक वाइब्रेट करता रहेगा। तो ये सब कारण है बच्चों। तो इन कारण को अगर मैं सिस्टमेटिक समझूं तो what are the cause of vibration बच्चों, तो सबसे कॉमन कॉज जो होता है vibration का वो होता है बच्चों अनबैलेंस फोर्स। अनबैलेंस फोर्स सबसे कॉमन कॉज जो देखने को मिलता है वो होता है अनबैलेंस फोर्स। अनबैलेंस फोर्स मतलब जैसे कि आपका पंखा है, आपका पंखा जनरली क्या करना चाहिए, घूमना चाहिए, लेकिन घूमते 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 अगर मान लीजिए पंखा ऐसे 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 भी जा रहा है, कभी देखोगे आपके सरकारी ऑफिस में किसी, ठीक है ना, सरकारी ऑफिस में तो क्यों भैया, ऑफिस में तो चीजें अच्छी दिखती हैं, लेकिन सरकारी स्कूलों में देखो आप कभी किसी, तो हो सकता है पंखा ऐसे घूमते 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 इधर इधर दाएं दाएं चले जाए, ऐसे ऐसे चले जाए। तो ये क्या हो रहा है, ये हो रहा है कि कोई ऐसा अनबैलेंस फोर्स है जो कहीं और ले जा रहा है बॉडी को। बाकी अगर बैलेंस है तो वो एक ही जगह पे पंखे को घुमा रहा है, लेकिन कोई फोर्स अनबैलेंस रह जाए। अब वो अनबैलेंस क्यों रहेगा, जैसे मान लीजिए पंखे को मैं उसके सेंटर से ना उठा के कहीं और से उठाऊं, सेंटर से ना उठा के कहीं और से उठाऊं, तो वो कहीं और से घूमेगा तो अनबैलेंस रह जाएगा। तो अनबैलेंस फोर्स जनरली लगता है ड्यू टू अनबैलेंस मास। अगर मास पूरी तरह से बैलेंस नहीं है तो कहीं ना कहीं से अनबैलेंस फोर्स रह जाएगा, ठीक है ना। तो यहां पे मैं समझूं बच्चे कि अनबैलेंस फोर्स किसके वजह से होता है, ड्यू टू अनबैलेंस मास के वजह से होता है, ड्यू टू अनबैलेंस मास के वजह से होता है, क्योंकि अनबैलेंस मास की वजह से अनबैलेंस इनर्शिया लगता है, और वो अनबैलेंस इनर्शिया की वजह से क्या है, vibration क्रिएट होती है।
अगर, अ, to and fro motion fast होगा तो तब भी vibration बोलेंगे, या सभी to and fro motion slowly होगा तब भी? स्लो हो फास्ट हो कोई दिक्कत नहीं बच्चों, रिपीटेड होना चाहिए। लेकिन क्या होता है ना, देखो रिपीटेड होना चाहिए। दूसरी बात ये टू, अपने फास्ट और स्लो की बात भी अच्छी बात बोली। क्या होता है, वाइब्रेशंस को एज अ vibration समझने के लिए interval of time between to and fro वो शॉर्ट होना चाहिए बच्चे, थोड़ा शॉर्ट होना चाहिए। खुद ही सोचो ना, अगर मैं बोल रहा हूं टू एंड फ्रो मोशन ऐसे, एक हुआ इधर, अब उसके एक मिनट तक कुछ नहीं हुआ, फिर हुआ इधर, तो ये कोई vibration थोड़ी ना है। मतलब इफ ड्यूरेशन ऑफ टाइम जो होगा, जिसको भी हम पढ़ेंगे टाइम पीरियड, टाइम पीरियड जिसे बोलते हैं, पीरियड ऑफ ऑसिलेशन, अगर वो बहुत बड़ा ज्यादा है तो फिर वो vibration vibration जैसी नहीं रही। क्यों? क्योंकि रिपीटेशन होने के लिए समय छोटा होना चाहिए थोड़ा, ठीक है ना। कोई चीज रिपीट हो रही है ये तभी तो इफेक्टिव नजर आएगी ना आपको, जब ड्यूरेशन छोटा होगा तभी तो आप उसे रिपीटेशन बोलेंगे, ठीक है ना। लेकिन अगर रिपीटेशन बहुत बड़ा है तो फिर उस रिपीटेशन से इतना फर्क नहीं पड़ता आपको। समझ आ रही बात, क्लियर है? तो सेम इसलिए हम यहाँ पे vibration को जब कहते हैं तो vibration is act as a effective vibration only when a period of, uh, to and fro motion is short, ठीक है। तो इसलिए वो इतना लॉन्ग भी नहीं होना चाहिए कि उससे उसका फर्क ही ना पड़े, क्लियर। बाकी अभी सब बताता हूँ, एम्पलीट्यूड, फ्रीक्वेंसी, vibration सब कुछ, ठीक है ना। तो यहाँ पे बच्चों हमारे जितने भी हैं, एक तो अनबैलेंस फोर्स के वजह से, सेकंड हमारा कारण क्या हो सकता है बच्चों, ये इंपॉर्टेंट है, हाँ। सेकंड कारण क्या हो सकता है कि कोई मेटिंग सरफेस है, उनके बीच में ड्राई फ्रिक्शन है, याद रखिए, क्योंकि एक तो आप बता दोगे अनबैलेंस फोर्स, लेकिन dry friction between mating surface, between mating surface also create vibration, ठीक है ना। कोई दो मिलने वाले सरफेस के बीच में अगर ड्राई फ्रिक्शन है तो भी वाइब्रेशंस क्रिएट होते हैं, ठीक है। किसी तरह का मिस अलाइनमेंट है, जैसे कोई शाफ्ट्स हैं, शाफ्ट्स हैं आपस में वो मिस अलाइन है तो, तो भी vibration क्रिएट होगा, ठीक है ना। मिस अलाइनमेंट ऑफ शाफ्ट्स लाइक, तो भी वाइब्रेशंस क्रिएट होगा, क्लियर है। जनरली हम जो यहाँ पे बता रहे हैं बच्चों वो, अ, आंसर्स और वो रीजन जो है वो जनरली हमारे Mechanical इंजन सिस्टम इन्हीं के ऊपर ध्यान में रखते हुए गए हैं, ठीक है ना। तो इसलिए हम हर चीज नहीं लेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। समझ में आ रही बात? समझिएगा बच्चों टॉपिक को, देखो मजा आएगा। जैसा अभी बच्चे ने वो टाइम इंटरवल वाला पूछा ना, ऐसी चीज इसी तरह से समझिएगा, इस तरह से सोच के चलोगे तो लाइफ टाइम के लिए टॉपिक क्लियर हो जाएगा। लेकिन अगर आप ऐसा सोच के नहीं चलोगे तो फिर वही है कि आज पढ़ोगे फिर कल फिर पूछोगे कि ये कैसे होगा वो कैसे होगा। तो इसलिए प्रॉपर समझ के चलो, ऐसा समझो मैं सेमेस्टर का टीचर हूं तुम्हारा और तुम्हें ये सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूं, ठीक है। हवा से वाइब्रेशंस क्रिएट होती है बच्चों, विंड जिसको हम बोलते हैं विंड इंड्यूस्ड वाइब्रेशंस, Wind induced vibrations, they all are the cause of vibrations. एक कैटेगरी आती है विंड इंड्यूस्ड वाइब्रेशंस बच्चों, we have a category that is wind induced vibration. और एक होती है बच्चों विंड इंड्यूस्ड, आपको कहां देखने को मिलती है बताएगा कोई मुझे? विंड इंड्यूस्ड vibration का कोई एग्जांपल बताओ जरा, विंड इंड्यूस्ड vibration का कोई एग्जांपल बताओ जरा, जल्दी बताओ फटाफट। हम्म, बताओ बताओ। टेबल फैन। <laughs> चलो खैर कोई बात नहीं, टेबल फैन में मोटर के वजह से vibration है, हवा के वजह से नहीं है वो vibration. तो चलो खैर दिमाग ठीक जो भी लगाया आपने, अच्छी बात है बिल्कुल। रा-, राज ने बहुत अच्छा दिमाग लगाया। पवन चक्की, wind mill, wind mill always create vibration due to wind, ठीक है ना। ब्रिजेस, बड़े बड़े ब्रिज, फ्लाईओवर्स देखोगे आप, रोपवे देखे होंगे आपने, रोपवे है ना, रोप ब्रिज देखे होंगे आपने, उत्तराखंड में देखने को मिल जाते हैं जो रोप के साथ लगे होते हैं। They will vibrate with winds, वो विंड्स की वजह से, उसका सबसे बड़ा खतरा ही विंड है, है ना। सस्पेंशन ब्रिज जिसे बोलते हैं, तो सस्पेंशन ब्रिज आप देखोगे उसमें सबसे बड़ा खतरा विंड है। तो वहां विंड वाइब्रेशंस क्रिएट करती हैं बहुत तगड़ी वाली, बहुत तगड़ी वाली, समझ आ रही है बात। वहां उससे बचाना हमें बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। तो there is a like, like cables, कहीं तारे होती हैं, इलेक्ट्रिसिटी केबल्स होती हैं बड़ी बड़ी, वो उसको vibration का प्रॉब्लम होता है विंड वाइब्रेशंस का, केबल्स, सस्पेंशन ब्रिज एटसेट्रा, है ना, ठीक है। तो ये सब एग्जाम्पल वो हैं बच्चों जो कहीं ना कहीं आपको पढ़ने पड़ते हैं, ठीक है ना, समझ आ रही बात, ठीक है। लास्ट सबसे इंपॉर्टेंट बच्चों, एक्साइटेशन। एक्साइटेशन ये भी बहुत कॉमन है जो हम पढ़ते हैं, एक्साइटेशन वाइब्रेशंस, ठीक है ना, जिसको हम बोलते हैं ड्यू टू एक्सटर्नल एक्साइटेशंस, बोलो ड्यू टू एक्सटर्नल एक्साइटेशन। ये एक्सटर्नल एक्साइटेशन वर्ड आप कई जगह यूज करते हुए देखोगे बच्चों कि हमारी vibration क्रिएट हुई एक्सटर्नल एक्साइटेशन की वजह से। अब एक्साइटेशन मतलब क्या? एक्साइटेशन मतलब ही यही है, एक्साइट हो जाना। एक्साइट मतलब क्या? एक्साइट मतलब क्या हुआ? दैट इज एक तरह से, अ, एक्साइट को हिंदी में क्या बोलेंगे? अ, उलार जिसे बोलते हैं ना, अ, इस तरह का कुछ क्रिएट करना, एक्साइट। तो एक्साइट हो जाना मतलब उत्सुकता, अ, से भर जाना, तो वो एक्सटर्नल एक्साइटेशन हो जाती है। जैसे अचानक कोई इंपैक्ट टकराता है, इंपैक्ट लोड होता है, तो that is called external excitation, ठीक है ना। इंपैक्ट लोड, इम्पैक्ट लोड। अभी मैं बिल्कुल बहुत बेसिक पढ़ा रहा हूं बच्चों, आज पहला सेशन कर रहे हैं हम लोग, तो पहले सेशन में मैं बहुत बेसिक पढ़ा रहा हूं आप लोगों को आज, मतलब बहुत स्मूथ वे में, ठीक है। बेसिक बेसिक बात है जो, ताकि जो छोटी मोटी बेसिक्स की कमी है ना वो सबकी दूर हो जाए और सब एक ही जगह पे आ जाए। उसके बाद कंसेप्ट आराम से पढ़ने शुरू करेंगे vibration के, जो कि बहुत आसान है, ठीक है। ड्राई फ्रिक्शन बच्चों, ड्राई फ्रिक्शन देखो, कोई भी दो सरफेस अपने हाथ में बिल्कुल रफ से हाथ ले लो आप, तो जब आप ऐसे मेटिंग सरफेस दो ड्राई फ्रिक्शन क्रिएट करोगे, बिना विदाउट लुब्रिकेंट की बात हो रही है, ड्राई फ्रिक्शन मतलब विदाउट लुब्रिकेंट, तो तब बिना लुब्रिकेंट के अगर आप कोई फ्रिक्शन, कहीं दो सरफेस के बीच में फ्रिक्शन है तो इट विल क्रिएट vibration बच्चों, बहुत आराम से vibration यहाँ पे देखने को मिलेगी। कोई रफ सरफेस में कोई चीज चलाओ तो आपको ऐसे देखने को मिलेगा बहुत ईजिली, ठीक है ना। समझ आ रही है बात, क्लियर है, ठीक है। कंप्लीट करवाएंगे बच्चे, कंप्लीट करवाएंगे, gate से लेके डिप्लोमा बीटेक सब लेवल पे कंप्लीट करवाएंगे, आप बिल्कुल टेंशन ना लें, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप जो देख सकते हो इंपैक्ट लोड की वजह से जो देखने को मिलता है, तो these are the different reasons cause of vibration ये कहलाते हैं बच्चों। और यही कॉज हमने क्यों लिए हैं, कॉज तो कुछ भी हो सकते थे, लेकिन ये कॉज हमारे कहीं ना कहीं हमारे कोर्स वर्क में यही आते हैं। जैसे, अ, टॉर्जनल vibration देखने को मिलता है, पैरेलल शाफ्ट्स के बीच में vibration देखने को मिलता है, हमारे केबल्स स्ट्रक्चर्स में vibration देखने को मिलता है, एक्सटर्नल एक्साइटेशन की वजह से vibration देखने को, तो ये सब हमारे कोर्स वर्क में आते हैं इस तरह के एग्जांपल्स, इसलिए हम यही एग्जांपल कर डिस्कस करते हैं कॉज ऑफ vibration. नहीं तो कॉज तो आपको और भी याद आएंगे कि हाँ ये ये कॉज भी हो सकते थे ना बच्चों। अब देखिए, अगर आपने अब कॉज समझ लिए ना, तो लास्ट चीज मैं आपको बताना चाहूंगा बच्चों कि what is the importance of vibration. Vibration को पढ़ना जरूरी क्यों है, इंपॉर्टेंस तो नहीं बोलूंगा, why we need to study vibration, ये लास्ट क्वेश्चन है बस, उसके बाद मैं आपको सीधा कंसेप्ट पे ले चलता हूं। क्यों vibration पढ़ना जरूरी क्यों है बच्चे, याद रखिए वाइब्रेशंस के लिए वर्लिंग बच्चों, शाफ्ट के वाइब्रेट करने को वर्लिंग बोलते हैं। जब शाफ्ट घूमती है तो वो अपनी एक्सिस से इसेंट्रिक कुछ डिस्टेंस इधर या इधर जब जाती है, दैट इज कॉल्ड वाइब्रेशंस, ठीक है। तो याद रखिए उसको वर्लिंग बोलते हैं, वर्लिंग ऑफ शाफ्ट। तो why we need to study vibration बच्चों, vibration पढ़ने की जरूरत क्या है, तो याद रखिए बच्चों, vibration in a system, vibration in any system is slow death. किसी भी सिस्टम में vibration का होना मतलब होता है बच्चों स्लो डेथ, मतलब धीरे धीरे सिस्टम जो है वो खत्म हो जाता है।
जैसे कि मान लीजिए किसी बिल्डिंग में स्लो डेथ किस तरह होती है बच्चे, जैसे माने किसी बिल्डिंग में जो है वो ग्राउंड फ्लोर पे जनरेटर लगा है, बड़ा डीजी जो होता है, डीजल जनरेटर बड़ा वाला वो लगा है, आपको पता है वो vibration क्रिएट करता है, आप बेसमेंट में लगा तो देंगे उसे, लेकिन अगर आपकी बिल्डिंग जो है वो बहुत अच्छे मटेरियल से, चीज़ों से, बहुत अच्छी फाउंडेशन से तैयार नहीं हुई है, तो वो vibration जो ग्राउंड में क्रिएट हो रही है वो रेगुलर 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 भेजता जा रहा है पूरी बिल्डिंग में, रेगुलर। तो अं-, अंदर कंक्रीट है, कंक्रीट में स्टील बार्स लगे हुए हैं, वो रेगुलर रेगुलर अंडर vibration रहते हैं रहते हैं, धीरे धीरे एक दिन वाइब्रेट होते होते वो जगह छोड़ देंगे, क्लियरेंस हो जाएगी गैप कंक्रीट और उसके बीच में, और धीरे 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 उस लगने की वजह से क्या होगा, <coughs> एक दिन क्रैक जनरेट हो जाएगा, फिर वो क्रैक आगे जाके प्रोपोगेट करेगा और आपको पता नहीं चलेगा। सिर्फ एक जनरेटर चलने से अगर आपकी बिल्डिंग मटेरियल वीक था तो हो सकता है दस साल में बिल्डिंग दस नीचे गिर जाए, है ना। लेकिन वो कारण किसी के समझ नहीं आएगा कि ये तो इतनी स्लो डेथ थी, समझ रहे ना। तो vibration एक जहर है बच्चे किसी भी इंजन, किसी भी सिस्टम के लिए। इसीलिए आप देखते हैं जब आप लग्जरी कार्स की तरफ, लग्जरी ऑटोमोबाइल्स की तरफ मूव करते हैं तो आप करोड़ों रुपए खर्च करते हैं, है ना। वही चीज एक पॉइंट से दूसरी पॉइंट में जाने के लिए हमारे पास मारुति ऑल्टो भी है जैसे हमारे पास है, और उसी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में जाने के लिए किसी के पास बीएमडब्ल्यू भी होगी या ऑडी भी होगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे चार लाख में भी गाड़ी या पांच लाख में भी गाड़ी मिल जा रही है और पचास लाख एक करोड़ में भी गाड़ी मिल रही है। दोनों गाड़ियों में फर्क किस चीज का है? लग्जरी का है, आराम का है। जो वाइब्रेशंस आपको नॉर्मली ऑल्टो में फील होती रहेगी वो वाइब्रेशंस आपको कहीं ना के बराबर महसूस होगी हमारी मर्सिडीज या ऑडी या बीएमडब्ल्यू में। जो बैठते हैं उन्हें पता होगा ये बात, है ना। तो यहाँ पे कंपनी किस चीज के पैसे ले रही है? क्यों? क्योंकि उसने इंजन और उस सिस्टम में, उस सस्पेंशन सिस्टम में, चेजेस में, उसके इक्विपमेंट्स पे वो खर्चा किया है कि वो वाइब्रेशंस आप तक पहुंचने भी ना दे, ठीक है ना। समझ आ रही बात? वहीं उसकी जगह पे आप किसी टेम्पू में बैठ जाएंगे तो जिंदगी भर vibration क्रिएट होती रहेगी आपको, समझ रहे हैं? तो यहाँ पे साफ साफ है बच्चों कि वाइब्रेशंस को कम करने में लाइफ ऑफ द सिस्टम जो है हमारा इंक्रीज होता है। तो इस और vibration हमारे हर सिस्टम में है, आज की डेट में हर सिस्टम में है। तो उस vibration को पढ़ने की जरूरत सबसे बड़ी जो है वो इसलिए ही पड़ती है क्योंकि vibration पढ़ने से हमें ये जानने को मिलता है कि कितना vibration, मतलब हमें amount of vibrations, amount of vibrating force कितना है ये हमें पता चलता है। उस फोर्स को कम करने के लिए हम डैम्पिंग फोर्स, डैम्पिंग मतलब होता है दबाना, डैम्पिंग मतलब दबाना, डैम्पिंग फोर्स कितना नीड है उसको कम करने के लिए ताकि हम वो लगा पाएं और उस वाइब्रेशंस को खत्म कर पाएं, ठीक है ना। तो मिनिमाइज vibration, मिनिमाइज वाइब्रेशंस, ठीक है ना। तो अल्टीमेटली हमारा मकसद क्या है, वाइब्रेशंस को कम करना, क्योंकि सिस्टम हमारा खतरनाक है। समझ आ रही बात, समझ आ रही बात, क्लियर है? हाँ बिल्कुल बच्चे, टम्पू जैसे में बैठोगे आप ब्लू वाले में तो आपको असली vibration की रैली में फील आएगी, जबड़े हिल जाते हैं, इतना बढ़िया vibration करता है, ठीक है ना। तो नाउ बच्चों, अब ये देखो, ये मैंने बड़ी बोरिंग सी चीजें डिस्कस करी अभी तक, है ना। आधा घंटा मैंने आपको थोड़ा बोर किया होगा, लेकिन याद रखिए ये आपको बहुत बेनिफिट करेगा, क्योंकि अब आप सब्जेक्ट को समझ पा रहे हैं, डेफिनेशन समझ पा रहे हैं, किसको मैं vibration बोल रहा हूं, vibration के कारण क्या-क्या हो सकते हैं, उस पॉइंट ऑफ व्यू की तरफ समझना, जैसे रीजन मैंने दिए हैं। और तीसरा यहाँ पे आपने समझा कि हाँ vibration जरूरी क्यों है, क्योंकि उससे हमें कैलकुलेट करना है कि कितना vibration क्रिएट हो रहा है, उसके लिए कितना फोर्स मुझे डैम्प लगाना पड़ेगा, नेचुरल vibration क्या है, ठीक है ना, रेजोनेंस क्या है, कैसे सिस्टम की फेलियर हो सकता है, ये सब चीजें मैं कैलकुलेट कर पाऊंगा, ठीक है। तो नाउ लेट्स स्टार्ट बच्चों, अब vibration की टर्मिनोलॉजी की तरफ हम चलते हैं। Vibration टर्मिनोलॉजी, जो जो टर्म्स हम vibration में यूज करते हैं उनके बारे में यहाँ पे हमें एक एक चीज समझनी होगी बच्चे, ठीक है। अब देखिए, जैसे हमने, अब ध्यान से एक एक चीज देखिएगा बच्चों, vibration को मैंने डिफाइन किया आपको, ठीक है। तो vibration को मैं कई तरीके से कह सकता हूं, सिंपल हार्मोनिक मोशन के तौर पे कह सकता हूं, पेंडुलम के मोशन को vibration कह सकता हूं, है ना। तो ये सब जो मैंने डेफिनेशन के हिसाब से जहां जहां वो डेफिनेशन सूट करी है वहां वहां vibration हम बोल सकते हैं। नाउ अब समझिए बच्चों, तो यहां पे मैंने बोला to and fro motion about mean position is called vibration, उसको हम वाइब्रेशंस बोलेंगे, ठीक है। तो मतलब vibration किसी पेंडुलम का अपने मीन पोजीशन से हटके टू एंड फ्रो मोशन करना vibration कहला सकता है, बिल्कुल कहला सकता है, ठीक है, ठीक है ना। Vibration कहला सकता है जब पेंडुलम अपने मीन पोजीशन से इधर या इधर जाए। तो यहां पे बच्चों सबसे पहली टर्म आती है हमारी, what is called periodic motion. Then what is called periodic motion, ध्यान से समझिएगा और एक एक चीज को नोट करिएगा, बिल्कुल जीरो बेसिक से मैंने टॉपिक को उठाया है। पीरियोडिक मोशन क्या है बच्चों? Any motion that repeat itself, any motion that repeat itself after regular interval of time, ठीक है ना। ऐसा मोशन जो अपने आप को एक रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम के बाद रिपीट करता है, ठीक है ना, उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे that is called periodic motion, है ना, उसको हम बोलेंगे that is called periodic motion. अब देखो पीरियोडिक मोशन को कभी-कभी हम लोग यहाँ पे सिंपल हार्मोनिक मोशन बोलते हैं, क्योंकि उसकी डेफिनेशन भी सेम होती है, तो हम उसे सिंपल हार्मोनिक मोशन भी बोलते हैं बच्चों। अब ध्यान से समझिएगा, सिंपल हार्मोनिक मोशन जिसको हम एस एच एम भी बोलते हैं। तो सिंपल हार्मोनिक मोशन बच्चों और कोई नहीं है, एक पीरियोडिक मोशन ही है, ठीक है ना। It is the simplest type of periodic motion, it is the simplest type of periodic motion. अब ध्यान से समझिएगा, simplest type of periodic motion, ये एक सिंपल तरह का पीरियोडिक मोशन है, इन विच मोशन इन विच, पर इसकी पहचान क्या है बच्चों ये समझिए। पीरियोडिक मोशन कई तरह के हो सकते हैं, लेकिन सिंपल हार्मोनिक मोशन किस तरह का पीरियोडिक मोशन है, ये एक ऐसा पीरियोडिक मोशन है जिसमें एक्सेलरेशन जो है वो हमेशा मीन पोजीशन की तरफ मैक्सिमम होता है, ठीक है ना, याद रखिए, बढ़ता है कह सकते हैं आप। In which acceleration is always toward the, accelerate किधर होगा, toward the mean position, in which acceleration, ठीक है, या तो एक्सेलरेशन मैक्सिमम बोलो या सिंपल बोलो, acceleration is always directed toward the, acceleration is always directed towards the mean position, ठीक है, मीन पोजीशन की तरफ जो है वो आप अपने आप को डायरेक्ट करता है। यही पेंडुलम में होता है बच्चों, इसलिए पेंडुलम के मोशन को सिंपल हार्मोनिक बोलते हैं कि एक्सेलरेशन जो मीन पोजीशन की तरफ बढ़ेगा, मीन पोजीशन की तरफ, तो हमेशा मीन पोजीशन की तरफ जो है वो एक्सेलरेट होता हुआ दिखाई देता है। ऐसे पीरियोडिक मोशन को हम लोग क्या बोलते हैं, सिंपल हार्मोनिक मोशन। और ऐसे में acceleration is always and acceleration is always proportional to proportional to displacement. ये याद रखिएगा बच्चों, अभी मैं पूरा दिखाता हूं आपको इस बात में। डिस्प्लेसमेंट, एक्सेलरेशन जो है वो हमारा हमेशा डिस्प्लेसमेंट के प्रोपोर्शनल होगा बच्चे, याद रखिएगा। Acceleration is always proportional to displacement.
ठीक है, acceleration is always proportional to displacement बच्चों। ठीक है, अब यहाँ पे ध्यान से समझिए, अब इसी बात को समझना है आपको कि क्या है। देखो सिंपल हार्मोनिक मोशन अगर मैं बात कर रहा हूँ बच्चे, तो इसका मतलब हम इस तरह के मोशन की बात कर रहे हैं कि मान लीजिए देयर इज अ ग्राफ, अगर मैं यहाँ पे एक सिंपल साइकिल बनाऊँ, ध्यान से समझिएगा, और ये एक मीन पोजीशन बनाऊँ, this is the mean position, ठीक है, ये मैं एक सिंपल साइकिल बनाऊँ और मैं यहाँ पे कोई मीन पोजीशन बनाऊँ, तो ये समझ लीजिए मीन पोजीशन के इस पोजीशन से मेरे कोई साइकिल चल रही है और it will repeat after this, है ना, ऐसे कोई साइकिल जो है वो रिपीट होती है after a certain interval of time. ठीक है, ध्यान से समझिएगा इसे, कोई ऐसी जल्दबाजी नहीं, ठीक है, ठीक है ना। तो अगर मैं एक साइकिल बोल रहा हूँ तो मेरी एक साइकिल जीरो से शुरू हुई, पाई तक गई और यहाँ से टू पाई तक गई, तो ये मेरा कोई एक चक्कर हुआ बच्चे। तो यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस को मैं क्या बोलूँगा, it is my one cycle, ठीक है ना, ये मेरी एक साइकिल कंप्लीट हुई, this is simple harmonic motion, और फिर उसके बाद रिपीट शुरू हो गया। तो ये मेरी एक साइकिल है मान लीजिए, अब ध्यान से। तो यहाँ पे बच्चे जब मैं डिस्प्लेसमेंट बोलूँगा सिंपल, तो डिस्प्लेसमेंट क्या बोलूँगा मैं, देयर इज अ डिस्प्लेसमेंट। ध्यान समझिएगा बच्चों, यही vibration का बिल्कुल बेसिक है क्या, कि x मान लीजिए डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, और वो डिस्प्लेसमेंट हम सिंपल हार्मोनिक मोशन की टर्म में कैसे डिफाइन करते हैं, capital X sine omega T, capital X sine omega T, जिसमें स्मॉल एक्स को मैंने क्या बोला, डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, स्मॉल एक्स को मैंने क्या बोला, डिस्प्लेसमेंट, जो मेरा किधर डायरेक्शन में दिखा रहा है, मान लीजिए इस डायरेक्शन में, वर्टिकल डायरेक्शन में मैंने डिस्प्लेसमेंट दिखा रहा है, ठीक है, और इस डायरेक्शन में मेरा रोटेशन दिखा रहा है, एंगल। तो x is the displacement और कैपिटल एक्स क्या है बच्चों, इसको हम बोलेंगे दैट इज कॉल्ड एम्पलीट्यूड। अभी समझेंगे एम्पलीट्यूड भी क्या होता है। एम्पलीट्यूड होता है बच्चों किसी भी साइकिल का maximum displacement, maximum displacement from mean position. Mean position से सबसे ज्यादा दूरी तक कहाँ तक जा सकता है particle, that is the maximum displacement. देखो ये मीन पोजीशन है बच्चों, this is the mean position. Cut तो नहीं रहा है कुछ, ध्यान समझेगा, अब ये समझने वाली चीजें हैं, ठीक है ना, अब ये समझने वाली चीजें हैं जो मैं बता रहा हूँ, यही बेसिक तो समझना है आपको vibration में, आगे जाके फिर कैलकुलेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी न्यूमेरिकल या किसी, क्योंकि न्यूमेरिकल सब इसी बेसिक टर्म्स में दिए रहते हैं, तो वो प्रॉब्लम्स नहीं आएगी आपको अगर यहाँ पे अभी इस बेसिक को अच्छे से समझ लोगे, ठीक है।
समझ आ रही बात? ठीक है, तो ये हमारा क्या है बच्चों, मीन पोजीशन। इस, इस पोजीशन में मैंने क्या दिखाया, इस पोजीशन पे मैंने क्या दिखाया, ये है मेरा थीटा, एंगल का चेंज, रेडियन में दिखा रहा हूं तो ओमेगा टी कह सकते हो इसे, ठीक है। नाउ ये एक्स और ओमेगा टी के कभी कभी क्या होता है बच्चों को ये भी नहीं याद रहता कि ये ग्राफ किस किस के बीच में बना होगा। That is between x and omega t, इसीलिए equation x is equal to x sine omega t, इसीलिए इस तरह के कर्व को हम साइन कर्व भी बोलते हैं। सब कनेक्टेड है, समझिए ना कंसेप्ट को, क्लियर है? वही तो यार, ये बच्चे कहाँ से देखते हैं पता नहीं। कई बच्चों के साथ तो मैंने ये समस्या देखी, वो कोर्स लेने के बाद भी कोई क्लास उन्हें दिखती नहीं है। वो कोर्स ले लेते हैं, उस कोर्स में आज भी एक बच्चा कमेंट कर रहा था। तो अब ऐसे में क्या करें बताओ? अब ऑनलाइन में तो यही हो सकता है ना कि हम कोर्स में लाइव क्लास ले सकते हैं, रिकॉर्डेड डाल सकते हैं, दे सकते हैं, उसके बाद खोल के तो तुम्हें ही पढ़नी पड़ेगी ऐप। तो यहाँ बहुत बच्चे मैं देख रहा हूँ, आज भी कमेंट आ रखे थे कि सर इस बैच में क्लास ही नहीं हुई है प-, पाँच दिन से दस दिन से। वहाँ दो चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं, लाइव क्लासेस हो रही है, टाइम टेबल ग्रुप्स में जा रहा है कि इतने बजे हर क्लास से पहले जाता है मैसेज की क्लास शुरू होने वाली है। लेकिन कुछ बच्चे पता नहीं किस दुनिया में खोए रहते हैं। वही है, कोर्स ले लिया उसके बाद वो लग गए अपने काम में, सिलेंडर ला रहे हैं, चीनी ला रहे हैं, चाय पत्ती इकट्ठी कर रहे हैं, मुंडन में जा रहे हैं इधर उधर। अचानक उन्हें याद आया यार कोर्स भी तो लिया था, तो उन्हें फिर देखा कि अरे यार कहाँ है क्लास मेरी, बस फिर वो इतना नहीं सोचते, फिर वो सीधा कमेंट करते हैं सर क्लास व्लास है कहाँ सर, कुछ हो ही नहीं रहा। ये है जिंदगी इनकी मेंटोस वाली, ठीक है। तो x जो है बच्चों मैक्सिमम एम्पलीट्यूड। अब देखो ये मीन पोजीशन है, इससे मैक्सिमम कितना जा सकता है दूर, यही तो जा सकता है ना, यही तो जा रहा है। तो इस दिस इज कॉल्ड x, इसी को हम कैपिटल X बोलेंगे, that is the maximum displacement, समझ रहे ना बात? This is the capital X, clear है, समझ आ रही बात? और ओमेगा टी वही है आपका, that is the omega in radians, ठीक है, theta in radians, radians per second, ठीक है। तो ये आपको रेडियन पर सेकंड में दिखाई दे रहा है ओमेगा। समझ आ रही बात? ये बहुत बेसिक सी बात है, समझाई मैंने। अब देखो बच्चों होता क्या है, ये तो मैंने कहा डिस्प्लेसमेंट, अब मैं यहां पे अगर वेलोसिटी कह रहा हूं, वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल किस वेलोसिटी से, तो याद रखिए वेलोसिटी दिखाने का तरीका होता है बच्चों, एक तो हम dx डिस्प्लेसमेंट को डिफरेंशिएट करें टाइम के में ऐसे दिखा सकते हैं, दूसरा इस x के ऊपर एक डॉट लगा के भी दिखा सकते हैं। इस डॉट का मतलब है दैट इज द डिफरेंशियल।
क्लियर है? समझ आ गई बात बच्चे? समझ में आई बात? सिंपल है। तो ये सिंबल याद रखिएगा, सिंबल हमेशा यूज होने हैं हमारे। अब देखो, अब मैं इसे डिफरेंशिएट करता हूं बच्चों इस इक्वेशन को, तो इस वेलोसिटी की इक्वेशन क्या बनती है? देखो x cos omega t, omega बाहर आएगा, omega x cos omega t। ये इक्वेशंस को पहचानिएगा बच्चों सारी, है ना। This is the displacement, simple harmonic motion का डिस्प्लेसमेंट है, ये भी सिंपल हार्मोनिक मोशन का वेलोसिटी है, दिस इज द वेलोसिटी। और अब मैं अगर एक्सेलरेशन बोलूंगा तो क्या बोलूंगा? एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन मतलब क्या हो जाएगा? इसका डबल डिफरेंशिएशन मतलब d two x upon d t two, मतलब x को डबल डॉट लगा देता हूं मैं, इसका मतलब होता है double differentiation of displacement with respect to time. समझ आ रही बात? ठीक है ना। तो ऐसे में अगर हम देखें तो अब देखो अब क्या आएगा, अब एक तो cos ओमेगा टी का sin ओमेगा टी हो जाएगा, मानते हो, cos ओमेगा टी का sin ओमेगा टी हो जाएगा तो माइनस sin ओमेगा टी हो जाएगा, माइनस बाहर आएगा, दूसरा ओमेगा बाहर आएगा, it will become omega square, and तीसरा x sin ओमेगा टी हो जाएगा। मानते हो? कोई नई चीज नहीं बताई मैंने, ठीक है। अब देखो जबरदस्त चीज क्या है, जबरदस्त चीज ये है बच्चों, what is x sine omega t. ये बेसिक ही तो हमें नहीं पता होता ना, इसलिए हम हर बार फंस जाते हैं न्यूमेरिकल में, क्वेश्चन में, जब vibration के ऐसे कोई इक्वेशंस दी होती है हमें पता ही नहीं होता कौन सी चीज क्या है। What is x sine omega t बच्चों, x sine omega t is x, तो इट विल बिकम एक्सेलरेशन जो है वो यहाँ पे साफ साफ क्या हो जाता है, is equal to x double dot is equal to minus omega square x. और इसी वजह से बच्चों हम लोग बोलते हैं कि एक्सेलरेशन इज प्रोपोर्शनल टू, क्या बोला मैंने सिंपल हार्मोनिक मोशन के लिए, कि acceleration is proportional to displacement, and that is the proof, that is the proof कि एक्सेलरेशन जो है वो डिस्प्लेसमेंट का प्रोपोर्शनल है बच्चे। एक्सेलरेशन जो है वो क्या है, वो डिस्प्लेसमेंट का प्रोपोर्शनल है। समझ आ रही है बात? Acceleration is proportional to displacement, तो वो क्या है, सिंपल हार्मोनिक मोशन है। समझ में आई बच्चे बात? क्लियर हो गई ये बेसिक सी बात, ठीक है ना। अब ये कर्व को देख के या साइकिल को देख के आप ये सब चीजें समझ पाएंगे।
क्लियर है? क्लियर है ना? इतनी बेसिक सी बात समझ में आ गई सबके, ठीक है नाउ अब और छोटी-छोटी डेफिनेशंस हम लोग समझ लेते हैं जो फिर हमें कल दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि कल हम जब सेकंड सेशन पढ़ेंगे तो सीधा vibration के कंसेप्ट आ जाएंगे। स्प्रिंग लगा होगा, ठीक है ना, और, अ, डैम्पर लगा होगा, पेंडुलम को खींच के ऊपर छोड़ रहे होंगे, मास लगा होगा, ये सारी बातें, तब हम वहां कंफ्यूज नहीं होंगे कि क्या लगाऊं, क्या इक्वेशन क्या नहीं लगाऊं। ये बेसिक क्लियर होना चाहिए। जैसे कि what is no, you all know the what is time period. Time period क्या कहलाता है फिर? Time period is time taken to complete one cycle, ठीक है, time taken to complete one cycle, time taken to complete one cycle, ठीक है, that is called time period. What is frequency then? Frequency क्या कहलाती है? तो देखिए यहां पे एक साइकिल को कंप्लीट होने में, इस एक साइकिल को कंप्लीट होने में जितना समय लगा है वो है टाइम पीरियड बच्चों। और इतने समय में एक सेकंड में कितनी नंबर ऑफ साइकिल्स हो पाई हैं, जैसे मान लीजिए एक सेकंड यहां तक है, तो एक सेकंड में देखो एक साइकिल और दो साइकिल, तो अगर एक सेकंड में दो साइकिल हुई है तो हम फ्रीक्वेंसी क्या बोलेंगे? दो, टू हर्ट्ज, हर्ट्ज में बोलते हो फ्रीक्वेंसी को। समझ आ रही बात? तो अगर हम बोल रहे हैं number of cycles, number of cycles per unit time, cycle complete, completed per unit time, ठीक है ना, तो फ्रीक्वेंसी हमारी कहलाती है one by T, one by T per unit time में कितने नंबर ऑफ साइकिल हमारी कंप्लीट हो रही है, दैट इज इन हर्ट्ज। इसकी यूनिट होती है हर्ट्ज, जिसको हम एच जेड बोलते हैं, हर्ट्ज। तो कितनी नंबर ऑफ साइकिल, तो जितनी ज्यादा नंबर ऑफ साइकिल होगी उतनी हाई फ्रीक्वेंसी बोली जाएगी, है ना। तो more number of cycles, cycles per second, एक सेकंड में, तो हम बोलेंगे उतनी ज्यादा हाई फ्रीक्वेंसी, ठीक है ना। अगर हम बोल रहे हैं less number of cycle per second, तो हम बोलेंगे उतनी लो फ्रीक्वेंसी। तो अगर कोई चीज बोली जाएगी कल के दिन पे कि वाइब्रेशंस क्रिएट हो रही है विद हाई फ्रीक्वेंसी, तो इसका मतलब पर सेकंड में ज्यादा से ज्यादा साइकिल्स रिपीट हो रही होंगी, ठीक है। और अगर हम बोलेंगे लो फ्रीक्वेंसी, तो वन सेकंड में कम से कम नंबर ऑफ साइकिल्स रिपीट हो रही होंगी, यही है फ्रीक्वेंसी का मतलब। समझ आ रही बात? ये भी बहुत बेसिक सी बात है बच्चों, है ना। लास्ट एम्पलीट्यूड मैंने आपको बता ही दिया। अब देखो एक भी और भी टर्म्स आती हैं, ऐसा नहीं है सिर्फ इतनी टर्म्स है, ठीक है ना, और भी टर्म्स है। जैसे what is called phase angle. Phase angle क्या होता है बच्चे?
<clears throat> फेज एंगल होता है, मान लीजिए दो पार्टिकल हैं, <coughs> सॉरी, <coughs> मान लीजिए दो तरह की वाइब्रेशंस हो रही हैं, ठीक है। If there are two vibrations, मानो दो तरह की वाइब्रेशंस हो रही हैं, एक हो रही है x is equal to x sine omega t, ठीक है, और एक हो रही है x is equal to x sine omega t plus something, मैंने बोल दिया फाई, मान लीजिए अल्फा बोल दिया, फाई बोल दिया, ये कोई दो है, एक्स वन है, ये एक्स वन है, ये एक्स टू है, ये टू है, ऐसे। तो ओमेगा टी प्लस फाई बोल दिया मैंने। तो अब यहाँ पे बच्चों आपको ये दो वाइब्रेशंस अगर हो रही हैं तो आप देख सकते हो, हाँ बिल्कुल फेज एंगल में कंफ्यूज होते हैं ना, अब नहीं होंगे कभी भी। तो यहाँ पे सीधा सीधा मतलब है कि ये दो वाइब्रेशंस हो रही है ना, लेकिन इस दोनों vibration में जो दूसरी वाली vibration है वो पहली वाली vibration के इतना डिग्री पहले हो रही है, इतना डिग्री ज्यादा है, उससे तेज है। जैसे मान लीजिए 90 डिग्री होता तो मैं क्या करता कि ये वाली vibration इस वाली vibration के 90 डिग्री आगे है। समझ आ रही है बात? समझ आ रही है बात? बहुत सिंपल सी बात है बच्चों, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हुआ the second one leads the first one. इसका मतलब ये हुआ the second one, second vibrations lead the first one. या आप इसको उल्टा भी बोल सकते हो कि the first vibration lag, lag the second one. Lead मतलब आगे बढ़ना, लैग मतलब पीछे रह जाना, बहुत सिंपल। तो द, इसको मैं ऐसा भी बोल सकता हूं, और I can say the first vibration, देखो ना कितनी छोटी सी बात है, लैग दी सेकंड वन, समझ आ रही बात? बाय फाइव, बाय फाइव, कितनी लीड कर रहा है? फाइव एंगल आगे, कितना लेट कर रहा है वो? फाइव एंगल पीछे है। समझ आ रही बात? बताइए कोई समस्या? देखो अगर आपको मेरा पढ़ा हुआ लग रहा है कि यार ये तो बहुत ही आसान चीजें बता रहे हैं सर, तो ये समझ लीजिए बेटा आपके समझ में आ रहा है, नहीं तो ऐसे ऐसे महान भी हुए हैं जिन्होंने ये चीजें भी ऐसी बताई है ना आपको, ठीक है ना, ऐसी बताएँगे ये चीजें भी आपको लगेगा कि vibration पढ़ दी मैंने शायद, लेकिन vibration का बेसिक्स इतना आसान करके बता रहा हूँ जान के आपको लगेगा कि सब तो पढ़ रखा है ये पहले, ऐसा लगना चाहिए, समझ रहे ना। तो नहीं तो कंफ्यूज होने को तो बच्चे फेज एंगल में भी कंफ्यूज होते हैं। तो अब फेज एंगल समझे तो अब किसी भी चीज का फेज एंगल मतलब हो जाता है कोई भी दो चीज का डिफरेंस कि ये उससे 90 डिग्री पहले है, तो जब कोई एंगल रोटेशन होगा या साइकिल चलेगी 360 की तो 90 डिग्री, जब ये जीरो पे होगी एक vibration, दूसरी vibration 90 डिग्री शुरू हो चुकी होगी, वो उससे 90 डिग्री आगे होगी। जब वो जीरो पे होगी तो वो ऑलरेडी 90 पे होगी, समझे ना, ये इसका मतलब है।
बताइए समझ में आई कि नहीं आई बात? ठीक है, तो इसको हम कभी-कभी ऐसे भी डिफाइन करते हैं बच्चों कि phase angle, phase angle is the angle between two rotating vectors, ठीक है, जो क्या है rotating vectors simple harmonic motion पे हैं सेम फ्रीक्वेंसी के साथ। ठीक है, सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहे हैं same frequency, two rotating vector representing, representing simple harmonic motion with, with simple harmonic motion with same frequency, frequency same है ना। देखो इसको हम ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं कि फेज एंगल दो वेक्टर के बीच का वो एंगल है जहां पे दोनों सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहे हैं सेम फ्रीक्वेंसी। ठीक है, या फिर सिंपल मैंने बोला कि कोई भी दो वाइब्रेशंस इस तरह से हो रही हैं जिसमें एक vibration जो है किसी दूसरी वाली से कुछ एंगल आगे है या पहले वाली दूसरी वाली से कुछ एंगल पीछे है, ऐसा बोल दो, सिंपल। बताओ क्लियर है, समझ में आ गई बात? बताएं कोई कंफ्यूजन यहां पे किसी को? ठीक है ना, क्योंकि अब यहीं से चीजें शुरू होती हैं बच्चों, अब यहीं से चीजें शुरू होती है। देखो आपको फेज एंगल समझ में आया, ठीक है, अब आपको इसके बाद समझेंगे what is natural frequency. Natural frequency क्या होती है, देखो ध्यान से समझो, नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या होती है, इसका बहुत बड़ा रोल है। नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या होती है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, सबसे ज्यादा vibration में सबसे इंपॉर्टेंट, नेचुरल vibration में खासकर। व्हाट इज नेचुरल फ्रीक्वेंसी? देखो बहुत सिंपल है बच्चों, नेचुरल vibration और नेचुरल फ्रीक्वेंसी एक ही बात है। Vibration को जब मैं बताऊंगा अभी उसके टाइप तब भी पढ़ेंगे, लेकिन एक सिंपल तरीका है कि किसी भी सिस्टम को आपने हल्का सा डिस्प्लेसमेंट लेके छोड़ दिया, जैसे कि किसी भी सिस्टम को मैंने हल्का सा डिस्प्लेसमेंट दिया और छोड़ दिया। अब ये जो कर रहा है ना अपने आप, मैं नहीं लगा रहा हूं कोई फोर्स, लेकिन अपने आप काफी देर तक डैंग डैंग करता रहा, दैट इज कॉल्ड, तो जिस फ्रीक्वेंसी से ये ऐसा कर रहा है वो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। फ्रीक्वेंसी का मतलब याद रखो, एक सेकंड में कितनी नंबर ऑफ साइकिल रिपीट करी इसने, बताना जरा। देखो तुम्हारी नजर कितनी तगड़ी है, बताओ मुझे जरा, मैं छोड़ रहा हूं, आप मुझे बताओ एक सेकंड में ये कितनी नंबर ऑफ साइकिल्स कंप्लीट कर रहा है, बताओ बताओ जल्दी, बताओ जल्दी। एक सेकंड में कितनी नंबर ऑफ साइकिल कंप्लीट कर रहा है ये? एक सेकंड लो ना खट, एक सेकंड, ठीक है, डेढ़ साइकिल, दो साइकिल, समझे, समझ ना, डेढ़ साइकिल, दो साइकिल, ऐसी, तो यही तो उसकी फ्रीक्वेंसी है। तो ये जो फ्रीक्वेंसी इसने अभी दिखाई मुझे, ये इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। ऐसा करना इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। मैंने एक हल्का सा डिस्प्लेसमेंट लगा के छोड़ दिया, तो ये जो वाइब्रेट करता है जब जब ये अपने आप, तो ये फ्रीक्वेंसी जिससे कर रहा है ये इसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। देखो किसी किसी को चार भी दिखाई दिए, ठीक है ना, लगता है उसकी आंखें दो चार हो चुकी हैं। तो याद रखिए बच्चों, व्हेन, ठीक है, ध्यान से इस चीज को समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है ना। After giving, giving initial displacement, initial displacement, ठीक है, एक स्टार्टिंग में कुछ भी डिस्प्लेसमेंट देने के बाद किसी चीज को छोड़ दिया जाए, after giving displacement from the, from the equilibrium position, from the equilibrium position, ठीक है, किसी इक्विलिब्रियम पोजीशन से हमने हल्का सा डिस्प्लेसमेंट दिया, ठीक है। If the system is left, if the system is left to vibrate, ठीक है, वाइब्रेट वो भी अपने आप से, vibrate on its own, on its own without any, without any external force, without any external force, बिना किसी बाहरी फोर्स से, ठीक है ना, विदाउट एनी एक्सटर्नल फोर्स। तो ऐसे फ्रीक्वेंसी को, the frequency with which it vibrates, the frequency with which it vibrates is called its natural frequency, is called its natural frequency. इसका मतलब ये समझो ना बच्चे कि हर बॉडी की अपनी एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, मतलब है ना, हर बॉडी की अपनी एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, यही तो है इसका मतलब।
समझ आ रही बात? <laughs> चार वाले ने <laughs> दो चार लगा रखा हो गया, हो सकता है भैया, कुछ नहीं कह सकते, Mechanical वालों का कोई भरोसा थोड़ी ना है, सब मास्टर जैसे थोड़ी ना होते हैं। तो यहाँ पे समझ रहे हैं आप, तो वो उसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी है। तो ये समझ लीजिए हर बॉडी की ऐसी नेचुरल, मुझे भी लटका के अगर हल्का डिस्प्लेसमेंट देके छोड़ दोगे मेरी कोई नेचुरल फ्रीक्वेंसी होगी। तो मतलब हर बॉडी की एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी, इसलिए हम ये देखो ये टर्म को हम अपने प्रैक्टिकल भी ऐसी यूज करते हैं। कहते हैं ना हम लोग कि अरे बच्चा वहीं पढ़ेगा जहां जिस टीचर से उसकी फ्रीक्वेंसी मैच करेगी। तो वो ऐसे ही नहीं बोला जाता, फ्रीक्वेंसी रियली में मैच करती है। आपको मेरी बताई हुई बातें समझ में आ रही हैं तो ये कैसे समझ में आ रही है? मेरी साउंड एनर्जी भी तो एक vibration के थ्रू आपके कानों तक पड़ रही है, तो वो फ्रीक्वेंसी अगर आपको बहा रही है, आपको चुभ नहीं रही है, मेरी फ्रीक्-, मेरी इतनी तेज तेज वाली आवाज भी आपको मधुर संगीत की तरह सुनाई दे रही है, मतलब हमारी फ्रीक्वेंसी मैच कर रही है, रिश्ता पक्का, समझ रहे ना बात को? तो that is called natural frequency. तो इसलिए हर बॉडी की अपनी एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी, इसीलिए नेचुरल vibration बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है पढ़ना, क्योंकि नेचुरल vibration के लिए नेचुरल फ्रीक्वेंसी पता होना चाहिए। कल के दिन हम यही तो नेचुरल vibration की भी डेफिनेशन बोलेंगे, ठीक है ना? समझ आ रही बात? और यहीं से बच्चों टर्म आती है जो बच्चे ने अभी अभी बोला, रेजोनेंस। आधे बच्चों को रेजोनेंस ही समझ नहीं आता कि रेजोनेंस टर्म तो सब जगह यूज होता है, बचपन से यूज होती है, व्हाट इज रेजोनेंस? समझ आ रही बात? तो रेजोनेंस और कुछ नहीं है बच्चों, व्हेन द फ्रीक्वेंसी ऑफ, देखो यहां हमने कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया। अब सुनो रेजोनेंस को ध्यान से, मैं सिंगल लाइन में समझाऊंगा। यहां मैंने कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया, ये जो वाइब्रेट कर रहा है वो ये नेचुरल वाइब्रेट कर रहा है अपने आप, ठीक है। धीरे धीरे बंद हो जाता है वो vibration, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है लॉसेस है, फ्रिक्शन है, बट मानो ये वाइब्रेट कर रहा है अपने आप अपनी नेचुरल फ्रीक्वेंसी से। अब मैंने कोई एक ऐसा बाहर से एक्साइटेशन क्रिएट किया, मैंने कोई एक्साइटेशन क्रिएट किया, बाहर से फोर्स लगाया, लेकिन उस फोर्स के द्वारा जो फ्रीक्वेंसी अब आ रही है, जो vibration क्रिएट हो रही है, वो उसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी के जैसी ही हो जाए। नेचुरल नहीं है वो, मैंने देखो हर बॉडी की एक नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, उसको समझ के किनारे रख दिया। अब मैंने किसी बॉडी में एक्साइटेशन क्रिएट किया और वो एक्साइटेशन इतना क्रिएट, ऐसा क्रिएट किया कि उसके द्वारा जो vibration क्रिएट हुई उसकी फ्रीक्वेंसी और मेरी नेचुरल की जो उसकी है वो एक हो जाए, दैट इज कॉल्ड रेजोनेंस। समझ आ रही है बात? बताओ समझे कि नहीं समझे? When the frequency of external excitation, when the frequency of external excitation एक्सटर्नल एक्साइटेशन, समझ रहे ना, किसकी? एक्सटर्नल एक्साइटेशन जो मैंने क्रिएट किया है किसी फोर्स को लगा के, वो एक्सटर्नल एक्साइटेशन जो है वो किससे मैच कर जाए? Equals with one of the natural frequency of the system. Equal excitation equals with one of natural frequency of the system. अब जैसे अभी आपने बताया था मुझे कि मैंने इस बोतल को वाइब्रेट किया था नेचुरल, तो इसकी नेचुरल vibration क्या निकल के आई थी? इसकी नेचुरल vibration निकल के आई थी एक से डेढ़ हर्ट्ज, मान लीजिए डेढ़ हर्ट्ज, ठीक है। अब मैं खुद से सेल्फ एक्साइट कर रहा हूं, क्रिएट, डिस्प्लेसमेंट नहीं कर रहा हूं, सिंगल सेल्फ एक्साइट क्रिएट कर रहा हूं, और वो भी एक से डेढ़ ही है हर्ट्ज, तो ये हो गया बच्चों रेजोनेंस। तो ये हो गया रेजोनेंस। समझ में आई बात? कांच की खिड़की टूट जाती है कभी-कभी, बच्चों ने अलग-अलग चीज लिखे हैं, आर्मी पुल के ऊपर से जाती है तो रेजोनेंस की वजह से पुल टूट जाते हैं। बहुत तहस नहस देखी है आप लोगों ने जिंदगी में, ठीक है ना, रेजोनेंस की वजह से, है ना, ठीक है। तो ऐसे में हम क्या कहते हैं, तो ऐसे में हम ये कहते हैं कि then phenomena of resonance will occur, resonance will occur. तो हम ये कहते हैं कि इसके वजह से रेजोनेंस होता है सिस्टम में। और रेजोनेंस करता क्या है? रेजोनेंस, इफेक्ट ऑफ रेजोनेंस क्या है बच्चों समझो। रेजोनेंस हो गया, चलो अच्छी बात है, सुनने में तो अच्छा ही लग रहा है, कुछ मैच हो गया है, लेकिन बच्चों ये मैच अच्छे के लिए नहीं हुआ है। जब भी रेजोनेंस क्रिएट होता है, रेजोनेंस जैसा फिनोमेना क्रिएट होता है कि खुद के द्वारा, अ, क्रिएट करी हुई वाइब्रेशंस की फ्रीक्वेंसी और बॉडी की अपनी नेचुरल vibration की फ्रीक्वेंसी जब मैच कर जाती है, तो यहाँ पे बच्चों हायर एम्पलीट्यूड की फ्रीक्वेंसी क्रिएट होती है। हाई एम्पलीट्यूड विल क्रिएट, ठीक है ना, लार्ज एम्पलीट्यूड क्रिएट होता है बच्चों, और लार्ज एम्पलीट्यूड क्रिएट करता है more stress on body, on system. System में और भी ज्यादा स्ट्रेसेस क्रिएट करता है और वहीं से जो है वो हमें नुकसान देखना पड़-, देखने को मिलता है, ठीक है ना। सिस्टम वाइब्रेट्स विद लार्ज, तो याद रखिएगा हाई वाइब्रेशंस क्रिएट होती है with large amplitude, large amplitude vibrations will create, Large amplitude vibrations will create more stresses on the systems, ठीक है ना, समझ आ रही बात? ये पूरी एक ही लाइन है, हाँ, ये पूरी एक ही लाइन है। तो large amplitude vibrations will create more stresses on the system, इसीलिए हम अवॉइड करते हैं, इसीलिए अवॉइड करते हैं हम लोग। समझ, समझो बच्चे, समझे बात को, क्लियर है? तो उम्मीद है बच्चों ये बेसिक सी बातें आपको समझाएँगी। अब सोचिए अगर आज आपको 10% भी मजा आया है तो कल ये परसेंट आपका 90% हो जाएगा, क्योंकि कल हम पढ़ेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ वाइब्रेशंस और वहाँ से फिर वाइब्रेशंस की मेन कंसेप्ट और मेन प्रॉब्लम और मेन इक्वेशन शुरू हो जाएँगी, मेन मेथड शुरू हो जाएँगे। तो अगर आपको यहाँ तक का बेसिक बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, चाहे आपको आसान लगा हो या टफ लगा हो, समझ में अगर आ गया है, ठीक है ना, कि यार ये बेसिक भी चीज़ तो मैं समझ गया, तो ये समझ लीजिए कल आपको और अच्छे समझ में आएगा, तो यही हम चाहते हैं। तो चलिए बच्चों, तब तक के लिए प्लीज़ सेशन को जरूर शेयर कीजिए, थोड़ा सा निस्वार्थ भाव दिखाइए, कोई आपसे आपका सिलेक्शन नहीं छीन के ले जाएगा बच्चे। आप उसे अच्छी क्लास देंगे तो आपको अच्छा कंपटीशन मिलेगा, अगर आप ख़राब क्लास देंगे तो ख़राब ही मिलेगा। तो इसलिए बेहतर है अगर आपको क्लास अच्छी लगती है तो सबके साथ शेयर कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग जो है वो कल 9:30 बजे मिलते हैं। Thank you very much guys.